निज्वेशन पर आपका स्वाकत है आपके साथ में हो राकेश पांडे दोपहर के एक बाच चुके है शुरुबात बड़ी कबर के साथ बड़ी कबर एलोसी जे यहाँ पर पाकिस्तान की नापाक हरकत एक बार फिर सामने आई है पुंच में एलोसी के पास दिखा है पाकिस्तान का लड़ाकू विमान पाकिस्तानी फाइटर विमान एलोसी के बेहत करीब दिखा है ये बात भारती वाइट सेला की उरते कही गई है सुबा साथ बचकर 55 मेट यानी पॉने आठ मजे के आसबास एलोसी के पास दिखा है पाकिस्तान का फाइटर विमार भारती सीमा में पाकिस्तान फाइटर के घुसने की फिलाल पुष्टी नहीं हुई है लेकिन ये जरूर कहा गया है ये जरूर जानकारी दी गई है कि एलोसी के बिलकुल बेहत करीब तक दिखा था पाकिस्तानी वायुसेला का फाइटर जेट लेकिन ये भारती सीमा में घुसा या नहीं इस बात को लेकर कोई जानकारी नहीं दी गई लेकिन इस बात की पुष्टी की गई है कि एलोसी का पास दिखा है शानवाज हमारे साथ जुड पाकिस्तान की तरफ से बड़ी हरकत इसे कह सकते हैं क्यूंकि एलोसी के पास अमूमन दोनों ही जो यहां पर वायुसेना हैं वो अपने फाइटर एरक्राफ्ट जो हैं वो लेकर नहीं जाती हैं ऐसे में सुबह साथ बच के पंतालिस मिनट पर ये फाइटर एरक्राफ्ट ये सेना के सेना है और जो वायुसेना है उन्होंने कन्फर्म किया है कि एरक्राफ्ट पाकिस्तान की तरफ से आया था और कुछी सेकंड में वो चला गया है लेकिन जो दूएं की लेयर है वो बिल्कुल वहां पर एलोसी का जो डिगवार और ढोकरी का इलाका पड़ता है वहां पर दिख रही है ऐसे में स्ट्रॉंग अब्जेक्शन जो है जरूर भारती वायू सिना की तरफ से यहां पर उठाया जाएगा इसके साथ ही साथ पूरे पुरे पुंच में हाई अलर्ट जो है वो यहां पर कर दिया गया है और पाकिस्तान की तरफ जो है वो नजर रखी जा रही है रकेश लेकिन लगतार पाकिस्तान की तरफ से इस तरह की हरकते हो रही है कल भी पाकिस्तान की तरफ से एक द्रोन जो है वो जम्मू के आर्निया सेक्टर में यहां पर देखा गया था जिसके बाद यहां पर दस से पंदर राउंड फायर कि के लिए